हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Hindi hub पर। तो कैसे हैं प्यारे बच्चे? मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी ठीक होंगे और अपनी अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। तो बच्चों, आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं पत्र लेखन। पत्र हमेशा आपकी परीक्षाओं में आते हैं और बहुत बार बच्चे परेशान हो जाते हैं कहाँ पर दिन लिखना है, कहाँ पर दिनांक और कहाँ पर पता लिखना है। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक आपको पूरा देखना है, ठीक है। तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को शेयर करो, लाइक करो और कमेंट बॉक्स में मुझे बताओ कि आपको हिंदी व्याकरण में कौन कौन से टॉपिक पढ़ने हैं, ठीक है। चलिए, तो पत्र लेखन हम लोग इंग्लिश में भी लेटर राइटिंग लिखते हैं, बिल्कुल वैसे ही लिखना है। आज की क्लास में मैं आपको बताऊंगी औपचारिक पत्र लेखन, ठीक है। पत्र दो प्रकार के होते हैं बेटा, एक औपचारिक और एक अनौपचारिक पत्र। लेकिन आज हम बात करेंगे सिर्फ और सिर्फ औपचारिक पत्र लेखन की। हम जानेंगे औपचारिक पत्र क्या होते हैं और उसके बाद औपचारिक पत्रों को लिखने का क्या तरीका होता है और पत्र का फॉर्मेट यानी कि पत्रों को हम, पत्र का हम कैसे लिखेंगे, उसका सैंपल क्या कैसे लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद हम एक पत्र भी देखेंगे जिससे आप लोगों को आइडिया हो जाएगा कि परीक्षा में आपको पत्र कैसा लिखना है। तो चलिए से हम अपनी क्लास की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं पत्र क्या होते हैं। पत्र यानी कि हमारे विचारों को आदान प्रदान करने का एक माध्यम। पत्र में क्या होता है, हम अपने विचारों को ही तो आदान प्रदान करते हैं, ठीक है। अभी तो उसी को हम लोग ईमेल राइटिंग भी लिखते हैं उसमें इंग्लिश में, ठीक है। तो याद रखना है, पत्र हमारे विचारों को आदान प्रदान करने का एक सशक्त माध्यम है, ठीक है। मान लो हमें अपने किसी प्रिंसिपल को एक को पत्र लिखना है, एक औपचारिक पत्र लिखना है जिसमें हमें उनसे छुट्टी के लिए यानी अवकाश के लिए आवेदन करना है, या फिर हमें किसी कार्यालय को पत्र लिखना है, किसी संपादक को कि हमारे यहाँ जो बस चालक है वो बस इस तरह से चलाते हैं तो बहुत ज़्यादा दुर्घटनाएं हो रही हैं, तो आप अपने अखबार में इस पत्र को जगह दें। तो ऐसे हम किसी भी आ, किसी भी सरकारी कर्मचारी को पत्र यानी कि बैंक मैनेजर को पत्र लिख सकते हैं, ठीक है। जल विभाग को, सिंचाई विभाग को, किसी को भी पत्र लिख सकते हैं। वो पत्र आते हैं हमारे औपचारिक पत्र की श्रेणी में, ठीक है। चलिए यहाँ पे ध्यान दीजिए, पत्र लेखन के माध्यम से हम अपने भावों और विचारों को व्यक्त करते हैं। पत्रों के माध्यम से एक व्यक्ति अपनी बातों को लिखकर दूसरे तक पहुंचाता है, ये दोनों पॉइंट है, ठीक है। क्या करते हैं, पत्रों के माध्यम से ही तो एक व्यक्ति अपनी बातों को लिखकर दूसरों के बात तक पहुंचाता है। मानो हम हमारे जो पिताजी हैं उनका स्थानांतरण किसी और शहर में हो गया, तो हमें अपने अपने प्रधान अध्यापक को एक पत्र लिखना है जिसमें हमें उनको बताना है कि आप हमारा स्थानांतरण कर दीजिए, यानी कि टीसी सर्टिफिकेट, ठीक है। उसके बाद आपको आपको मान लो आप बीमार हैं, आपको उसके लिए अवकाश के लिए छुट्टी चाहिए होती है, ठीक है।
तो ये जो पत्र हैं, ये सारे पत्र आते हैं आपके औपचारिक पत्र लेखन की श्रेणी में। अब बच्चों, औपचारिक पत्र और अनौपचारिक दोनों को लिखने का अलग-अलग तरीका होता है। तो आज आपको बताया जाएगा औपचारिक पत्र कैसे लिखने हैं और परीक्षा में सबसे ज्यादा आपके औपचारिक पत्र ही पूछे जाते हैं, ठीक है। तो जिन बातों को लोग कहने में हिचकिचाते हैं उन बातों को पत्रों के माध्यम से आसानी से समझाया जा सकता है, ठीक है। अब हमारे लेखन कार्य की बात हो रही है तो लिखते समय हमें वही चीजें याद रखनी होंगी, विराम चिन्हों का। अगर आप हिंदी व्याकरण लिख रहे हैं तो लिखते समय हमेशा आपको विराम चिन्हों का ध्यान रखना है, कहाँ पर आपको पूर्ण विराम लगाना है, कहाँ पर आपको अल्प विराम लगाना है, ठीक है। और साथ ही साथ आपकी जो भाषा है वो स्पष्ट हो और सरल हो, जिससे कि आपका जो लिख रहे हैं वो चीज सामने वाले को समझ में आए। तो ये जो कुछ बेसिक सी बातें हैं जो कि हम लोगों ने निबंध लेखन में भी पढ़ी थी, उन बेसिक बातों का आपको बहुत ज्यादा ध्यान रखना होगा, ठीक है। तो बच्चों, कल मैंने एक लाइव क्लास ली थी जिसमें हम लोगों ने समास से संबंधित बहुविकल्पीय प्रश्न पढ़े थे। अब हमारी कल भी एक लाइव क्लास होगी जिसमें हम अलंकार से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे। तो सबको उस लाइव क्लास में आना है और कमेंट बॉक्स में मुझे आंसर्स भी देना है आप सबको, ठीक है। चलिए, तो हम जानते हैं कि औपचारिक पत्र लिखते समय क्या-क्या। सबसे पहले बात करते हैं औपचारिक पत्र होते क्या है। तो ऐसे पत्र जिन्हें हम किसी कार्यालय, सरकारी संस्था या फिर विद्यालय के प्रधानाचार्य को, ठीक है, या फिर किसी समाचार पत्र के संपादक को। तो जो हम ये जो इस तरह के जो पत्र लिखते हैं, ये पत्र आते हैं आपके औपचारिक पत्र में, ठीक है। कौन-कौन से? कार्यालय संबंधित पत्र, सरकारी संस्था से संबंधित पत्र, प्रधानाचार्य को लिखने वाले पत्र और किसी भी समाचार पत्र के संपादक के नाम लिखने वाले पत्र, ये सारे पत्र आते हैं आपके औपचारिक पत्र की श्रेणी में, ठीक है। यहाँ पे आपको ध्यान से समझना है कि औपचारिक पत्र होते क्या हैं, तभी आप उसको लिख पाओगे। तो यहाँ पे क्या लिखा है, अब औपचारिक पत्र को लिखते समय आपको इन इन बातों का ध्यान रखना है, ठीक है। तो जो बातें आपको बताई जा रही हैं वही बातें आपको सिर्फ ध्यान रखनी। कई बार क्या होता है, बच्चे परीक्षा में उनको पता होता है कि हाँ पत्र लेखन आएगा ही आएगा और हमेशा ये पत्र या तो पांच या छह नंबर का आता है। तो बच्चों आपको पता होना चाहिए कि पत्र को हमेशा एक ही पेज में लिखना है। मैंने इसके पहले भी जो वीडियो बनाया था उसमें भी आपको एक ही बात कही थी कि पत्र हमेशा आपका एक ही पेज में होना चाहिए, तभी आपको पूरे पूरे मार्क्स मिले। और अगर आपको पूरे पांच में से पांच या छह में से छह पूरे मार्क्स चाहिए तो वीडियो को थोड़ा सा ध्यान से देखना। मैं लास्ट में आपको एक उदाहरण के सहित समझाऊंगी कि कैसे आपको पत्र लिखना है, ठीक है। अभी जान लेते हैं कौन कौन सी बातें ध्यान में रखनी है। तो औपचारिक पत्र क्या होते हैं? नियमों से बंधे होते हैं। अब हम अनौपचारिक पत्र क्या होते हैं? जो हम अपने किसी परिवार को लिखते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आप बात हो रही है औपचारिक पत्र जो हमें किसी न किसी कार्यालय या फिर संस्था को लिखने हैं, तो इन पत्रों को लिखते समय हमें पत्र लिखने के जो नियम है उन नियमों का पालन करना होगा। यानी जैसे सेवा में श्रीमान प्रधान अध्यापक जी, जो बातें हम लिखते हैं वो सारी बातें हमें इनमें लिखनी होंगी। फिर इस प्रकार के पत्रों में भाषा का प्रयोग ध्यानपूर्वक किया जाता है। इसका मतलब है हमें अनावश्यक रूप से कुछ भी नहीं लिखना। हम जब औपचारिक पत्र पूछते हैं तो उसको मैं पूछते हैं ना कि कुशल मंगल समाचार, मतलब आप कैसे हैं, मैं ठीक हूं, मैं आशा करता हूं आप सभी ठीक होंगे, तो ये सारी बातें आपको नहीं लिखनी है। औपचारिक पत्र में ये सब कुछ नहीं लिखना है। औपचारिक पत्र में आपको अपनी बात पॉइंट टू पॉइंट ही लिखनी है कि ये है, इस तरीके से मेरी ये रिक्वेस्ट है या मेरा ये निवेदन है, बस आपको हर एक बात को पॉइंट टू पॉइंट ही लिखना है, कुछ भी अनावश्यक नहीं लिखना है, ठीक है। फिर आपको पत्र का आरंभ व अंत प्रभावशाली होना चाहिए, यानी कि पत्र की हम जैसे शुरुआत करते हैं वैसे ही करना है और अंत करना भी, मतलब अंत में आपको जैसे पत्र की जो नियम होते हैं उन्हीं नियमों को ध्यान में रखते हुए आपको पत्र लिखना होगा, ठीक है। फिर हम बातें करेंगे पत्र की भाषा सरल, लेख स्पष्ट और सुंदर होना चाहिए। जैसे मैंने निबंध में बताया था आपको कि आपको हमेशा जो अक्षर जैसा बन रहा है उस अक्षर को वैसा ही बन रहा है, आ ऐसा बनता है ऐसा ही बनाना है, फिर बड़ा आ ऐसा बनता है, तो जो अक्षर जैसा बनता है उसको आपको वैसा ही बनाना है। अगर आप लोगों को वो अक्षर आपसे स्वच्छता से बना के नहीं बनता तो अभी भी टाइम है, बोर्ड एग्जाम्स में टाइम है, तो अभी इतना प्रैक्टिस कर लो, इतना अभ्यास कर लो कि आपसे अच्छे से अक्षर बना के बनने लगे। अब अगर आपने अच्छे से अक्षर बना लिया तो आपका शब्द भी अच्छा बनेगा, ठीक है। अगर पूरा शब्द अच्छा बना तो पूरा वाक्य भी अच्छा बनेगा, बस आपको स्वच्छता का ध्यान रखना होगा और जो अक्षर जैसा बनता है बिल्कुल वैसे ही बनाना होगा। तो जब भी आप कोई भी लेखन कार्य कर रहे हैं, ठीक है, या वो आपका हो पत्र लेखन, निबंध लेखन, अनुच्छेद लेखन, विज्ञापन लेखन, ये जो भी आपके लेखन कार्य यानी कि राइटिंग सेक्शन का जो वर्क होता है उसमें आपको हमेशा ध्यान रखना होता है कि आपकी लिखावट यानी आपकी राइटिंग कैसी है, ठीक है। चलिए, तो यदि आप कक्षा अथवा परीक्षा भवन से पत्र लिख रहे हैं तो आपको कक्षा अथवा परीक्षा भवन, अब आपको अपने पता के स्थान, पता के स्थान पर क्या लिखना है, एड्रेस के स्थान पर परीक्षा भवन, ठीक है। अब अपना नाम नहीं लिखना है तो नाम के स्थान पर आपको अपना का खा गा लिख देना है। देखा होगा हम लोग अपने आ, पत्र लिखते हैं तो परीक्षाओं में नाम तो लिखते नहीं है, तो नाम की जगह आपको अपना रोल नंबर या का खा गा लिख देना है। उसके बाद पत्र को एक पृष्ठ में, सबसे इंपॉर्टेंट बात यही है कि पत्र को एक ही पृष्ठ में लिखने का प्रयास करना चाहिए, ठीक है। उसके बाद प्रधानाचार्य को पत्र लिखते समय प्रेषक के स्थान पर अपना नाम, कथा व दिनांक लिखना चाहिए। नाम, सॉरी कक्षा। अब याद रखना, जब भी अगर आप किसी प्रधानाध्यापक को पत्र लिख रहे हैं तो आपको क्या-क्या लिखना है, नाम, कक्षा और दिनांक, ठीक है। तो ये सारी बातें आपको पत्र लिखते समय याद रखनी होंगी। अगर आप चाहें तो बीच-बीच में स्क्रीनशॉट ले लेना। तो यहाँ पर, यहाँ से शुरुआत की है मैंने, औपचारिक पत्र लिखते समय ध्यान देने योग्य बातें, तो जल्दी से यहाँ का स्क्रीनशॉट ले लो पूरी, ठीक है।
चलिए अब इसके बाद के ये जो पॉइंट्स हैं जल्दी से इनका भी स्क्रीनशॉट ले लो और बार बार इनको पढ़ना और इन्हीं नियमों का पालन करके आपको पत्र लिखना होगा, ठीक है। चलिए अब आते हैं हम पत्र के अंग कैसे कितने होते हैं, ठीक है। तो पत्र के मुख्य रूप से सात अंग होते हैं, जिसमें हम क्या क्या लिखते हैं। सबसे पहले सेवा में क्या लिखते हैं, सेवा में लिखकर पत्र प्रापक यानी कि पत्र को प्राप्त करने का नाम तथा पता लिखते हैं, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट बात है, यहां पर ध्यान देना है, पत्र की शुरुआत सेवा में, ठीक है, फिर पत्र जो प्राप्त करता है सेवा में श्रीमान प्रधान अध्यापक जी, फिर अपना परीक्षा भवन या भी जो भी आपके विद्यालय का पता है वो पता लिख देना, और इसी तरह से आपको पत्र की शुरुआत करनी है। फिर हम बात करेंगे विषय। अब आपको विषय जरूर लिखना है, औपचारिक पत्रों में आपको विषय लिखना होता है। आपने किस विषय में पत्र लिखा है उसको पूरी एक वाक्य में आपको डिफाइन करना होगा। जैसे जिसके बारे में पत्र लिखा जा रहा है उसे केवल एक ही वाक्य में शब्द संकेतों के माध्यम से लिखना है। डोंट वरी, अभी हम लोग उदाहरण देखेंगे तो आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। फिर आपको संबोधन करना होता है, लिखते हैं ना सेवा में श्रीमान प्रधान अध्यापक। अब उसके बाद आपको लिखना है संबोधन करना है, यानी महोदय महोदया लिखते हैं, महोदय महोदया। संबोधन मतलब किसी को पुकारना। मान्य आदि शिष्टाचारपूर्ण शब्दों का प्रयोग करें। उसके बाद आपको अपनी विषय वस्तु यानी कि अपना हर एक चीज पॉइंट का वर्णन करना है, ठीक है। तो उसको उसको हम बोलेंगे दो अनुच्छेद में लिखना है। दो अनुच्छेद में, अब प्रथम अनुच्छेद में क्या लिखना है, सविनय निवेदन यह है कि से वाक्य की शुरुआत करनी है और फिर अपनी अपनी समस्या के बारे में लिखना है, ठीक है। ऐसा ही है, सेवा में श्रीमान प्रधान अध्यापक जी, परीक्षा भवन, फिर विषय, विषय के बाद महोदया। अब शुरू करना है सविनय निवेदन यह है, ठीक है। उसके बाद अपनी पूरी समस्या लिखनी है। उसके बाद दूसरे अनुच्छेद में कि आपसे विनम्र निवेदन है कि कृपया मुझे दो दिन का अवकाश देने का प्रदान करें। पूरा ये लिख दिया प्रथम अनुच्छेद में, दूसरे अनुच्छेद में ये लिख दिया, ठीक है, ऐसे हो गया। फिर आपको अपना हस्ताक्षर व नाम लिखना है, तो धन्यवाद या कष्ट के लिए क्षमा जैसे शब्दों का प्रयोग करें। और उसके बाद अंत में भवदीय, जब हम विद्यालय के लिए, के लिए कोई पत्र लिखते हैं प्रधानाचार्य के लिए तो उसमें लिखते हैं भवदीय, जो छात्राएं लिखती हैं वो भवदीया लिखता है, या फिर अगर हम किसी को प्रार्थना पत्र या शिकायत पत्र लिख रहे हैं तो उसमें लिखेंगे प्रार्थी और उसमें अपने हस्ताक्षर कर देने हैं। उसके बाद प्रेषक का पता यानी देने वाले का पता, शहर का मोहल्ला, इलाका आदि। और यहाँ पे सिर्फ आपको अपने स्कूल का नाम या एड्रेस लिख देना है और अपना रोल नंबर, ठीक है। इसी तरह से आपको पत्र लिखना है। तो अब हम देखेंगे कि हमें पत्र लिखना कैसे है। सबसे पहले कैसे शुरू करेंगे, सेवा में, ठीक है, ऐसे सेवा में शुरू कर दिया। फिर श्रीमान, श्रीमान प्रधानाचार्य जी, ऐसे ही लिखते हैं ना, सबसे पहले शुरुआत करती सेवा में श्रीमान प्रधान प्रधानाचार्य जी, ठीक है, किसी भी स्कूल का नाम लिख दिया, ये हो गया आपका पता, फिर यहाँ पे लिख दिया दिनांक, ठीक है, इतना लिख देना है। ये प्रारूप हो गया पत्र का, यहाँ से ही आपको पूरा एक नंबर मिलेगा, ठीक है। अब इसके बाद आना है आपको विषय, विषय जरूर लिखना है, ठीक है। आपने जिसके लिए भी पत्र लिखा, अगर अवकाश हेतु पत्र या किसी भी चीज के लिए पत्र लिखा हो, आपको अपना विषय जरूर लिखना है। औपचारिक पत्र लेखन में विषय लिखना जरूरी होता है, ठीक है। फिर हम आते हैं उनका संबोधन करते हुए, महोदया, ठीक है। फिर श्री नम्र निवेदन है, और अपनी पूरी बात को यहाँ से ऐसे डिस्क्राइब कर देना है, ठीक है। फिर अंत में अतः आपसे अनुरोध है, ठीक है, ये लिख देना है। फिर लास्ट में आपको भवदीय और नाम और पता, ये हो गया आपका पत्र लिखने का सैंपल, यानी पत, औपचारिक पत्र लेखन का प्रारूप। अब याद रखना, सबसे पहले ऐसे ही शुरुआत करनी है। सेवा में श्रीमान प्रधानाचार्य दिल्ली पब्लिक स्कूल, पता लिख दिया, दिनांक लिख दिया, फिर विषय यहाँ पे जरूर मेंशन कर देना, फिर महोदया लिख के अपनी पूरी बात को प्रथम अनुच्छेद को लिखना है, फिर द्वितीय अनुच्छेद को लिखना है, उसके बाद भवदीय अपना नाम और अपना रोल नंबर, ठीक है। ऐसे ही आपको पत्र लिखना है। जल्दी से इसका भी स्क्रीनशॉट लेते जाना, इसके बाद हम एक पत्र लिखने का उदाहरण देखेंगे, ठीक है। यहाँ तक सबको समझ में आया, क्लियर है तो कमेंट बॉक्स में बताते जाना, कोई डाउट है तो वो भी पूछ लेना। वैसे मुझे नहीं लगता कोई डाउट होगा क्योंकि यहाँ पे हर एक चीज को लिखा है, ठीक है। कैसे आपको यहाँ पर पता लिखना है, यहाँ पर दिनांक लिखना है, यहाँ पर विषय लिखना है, फिर उनको संबोधन करना है, उसके बाद अपना पूरा पत्र, फिर भवदीय करके अंत में पत्र की समाप्ति करनी है। ऐसे शुरुआत करना है और ऐसे उसको एंड करना है, ठीक है। चलिए तो आज हम देखते हैं कि हमें मेरी एक बहन की शादी है और मुझे अवकाश चाहिए। तो अब ये एक औपचारिक पत्र हो गया, क्यों? क्योंकि हम अपने विद्यालय के प्रधाना प्रधानाध्यापक को लिख रहे हैं। तो औपचारिक पत्र को वैसे ही लिखा है सेवा में फिर प्रधानाचार्य महोदय, क्या लिखा है? प्रधानाचार्य महोदय, स्कूल का नाम ये पता हो गया, यहीं पर आप दिनांक लिख देना, ठीक है। विषय क्या लिख दिया? बहन की शादी के लिए अवकाश प्रदान करने हेतु प्रार्थना पत्र, या कौन सा पत्र होगा? ये आ गया प्रार्थना पत्र की श्रेणी, ठीक है। फिर है महोदया, सविनय निवेदन यह है कि मैं आपके विद्यालय, अब यहाँ पर एक बात गौर करना है सब लोगों को, भाषा कैसी लिखी गई है, भाषा होनी चाहिए सरल और शिष्टाचार पूर्वक, कुछ भी अनावश्यक नहीं लिखना है, अपनी बात को पॉइंट टू पॉइंट ही लिखना है। जैसे इसमें लिखा है कि सविनय निवेदन यह है कि मैं आपके विद्यालय की कक्षा दसवीं का विद्यार्थी हूँ, मेरे घर में मेरी बहन की शादी है जिसकी दिनांक दस नौ दो हज़ार अठारह से ग्यारह नौ दो हज़ार अठारह निश्चित हुई है। मैं अपने पिता का इकलौता पुत्र हूँ, अतः शादी में बहुत से कार्यों में मेरा होना अति आवश्यक है। इसी कारण मुझे, अगर अब आप अपना अवकाश के लिए प्रार्थना पत्र लिख रहे हो तो आपको हमेशा दिनांक को लिखना जरूरी है कि कब से कब तक की छुट्टी। ये नहीं लिखना है कि मुझे तीन दिन की छुट्टी देने की कृपा करें, बल्कि आपको दिनांक लिखना है कि आठ तारीख से आप बारह तारीख तक का अवकाश देने का कष्ट करें, ठीक है। ये हो गया हमारा प्रथम अनुच्छेद। अब दूसरे में क्या लिखा है? अतः आपसे विनम्र निवेदन है कि आप मुझे अवकाश प्रदान करने की कृपा करें, इसके लिए मैं आपका हमेशा आभारी रहूंगा, ठीक है। शब्दों पे ध्यान देना, शिष्टाचार वाले शब्द का प्रयोग किया गया है, ठीक है, कि विनम्र निवेदन है कि आप मुझे अवकाश प्रदान करने की कृपा करें, यानी अवकाश देने की कृपा करें, और इसके लिए मैं हमेशा आपका आभारी रहूंगा। अंत में धन्यवाद लिखा है। आपका आज्ञाकारी शिष्य नाम स्वाधीन शर्मा, कक्षा दसवीं। कक्षा आपको नीचे लिखनी है, स्लाइड में जगह कम थी इसलिए मैंने उसको उसी लाइन में लिख दिया, ठीक है। और बच्चों कोशिश करना है कि पत्र को आपको एक ही एक ही पेज में लिखना है। अब ये बोर्ड एग्जाम्स में ऐसी छोटी-छोटी गलतियां नहीं करनी है कि भाई आधा पेज एक, आधा पत्र एक पेज पे, आधा पे, पत्र दूसरे पेज पे, ऐसी गलतियां नहीं करनी है। यहीं से आपके छोटे-छोटे मार्क्स कटते हैं और फिर आप लोग सोचने बैठ जाते हो कि मार्क्स कहाँ कटे हैं। तो क्या करना है, जैसा बताया जा रहा है वैस, जैसा जैसा बताया है वैसा वैसा ही करना है, ठीक है। अगर ऐसे लिखते हो, ऐसे शुरुआत कर रहे हो, ऐसे आपको बीच में विषय लिख रहे हो, फिर आपको महोदया करके अपनी पूरी बात लिखनी है। अंत में आपको इसी तरह से पत्र को समाप्त करना है, ठीक है। क्लियर है? चलिए, तो मुझे उम्मीद है कि आज की जो क्लास में हमने पत्र लेखन सीखा है, इसके बाद आप लोगों को पत्र लिखने में कोई भी परेशानी नहीं होगी। अगर कोई भी डाउट है तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में पूछना, मैं रिप्लाई दूंगी, मैं रिप्लाई दे दूंगी। और बच्चों कल हमारी लाइव क्लास होगी जिसमें हम अलंकार से संबंधित प्रश्न उत्तर देखेंगे, तो कल सबको लाइव आना, ठीक है। तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को शेयर करो, लाइक करो और मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ कि आपको हिंदी व्याकरण में क्या-क्या पढ़ना है। फिर मिलते हैं हम अपनी कल की क्लास में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। बाय बाय, टेक केयर।